हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। आज हम लेकर आए हैं 12th वालों के लिए Physics में एक और numerical. ये numerical भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इससे जैसा कि हमने पिछले क्लास में आपको एक ट्रांसफार्मर का numerical बताया था और आपसे कहा था कि अब ट्रांसफार्मर के कोई भी numerical आप आएगा तो आप उसके बेस पर लगा सकेंगे। I hope आपने वो वीडियो देखी होगी और आपको अच्छी भी लगी होगी। इस क्लास में ऐसे ही एक numerical हम लेकर आए हैं, एक चल कुंडली धारा मापी से रिलेटेड है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले आपको बता देते हैं, अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं या चैनल पर नए हैं तो यहाँ पर हम भाई अनसॉल्व पेपर सॉल्व करा रहे हैं। ये हमारा चल रहा है 2022 का सेट सेवन और हमने Physics का एक पहले अनसॉल्व पेपर भी सॉल्व कर चुके हैं 2021 का सेट नंबर टू। तो अगर आपने नहीं देखा है तो देखना चाहते हैं, अलग से प्लेलिस्ट बनी है, आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन को पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ है कि चल कुंडली धारा मापी में कुंडली एक एल्यूमिनियम फ्रेम पर क्यों लपेटी जाती है। पहले आपको ये थ्योरी का एक क्वेश्चन है, इसका आंसर देना पड़ेगा। इसी के आगे एक numerical ऐड किया गया है। क्या है numerical कि 120 ओम प्रतिरोध की कुंडली का एक धारा मापी है जो 2.5 एम एम्पियर, ये एम एम्पियर का मतलब क्या है भैया? इसका मतलब होता है एम यानी कि मीटर, और ये लिखा हुआ है एम्पियर, इसका मतलब होता है मीटर, और एम्पियर क्या होता है? धारा का मात्रक होता है। और ये क्या हो जाएगा? पूरा धारा मापी का मात्रक लिखा गया है। उसके आगे लिखा हुआ है कि यहाँ पर 2.5 मीटर एम्पियर की धारा के लिए पूर्ण स्केल विच्छेद प्रदर्शित करता है। इसे 0 से 7.5, ए का मतलब ही भाई यही है एम्पियर। कहीं पर भी ए लिखा होगा या ए एम पी लिखा होगा तो आप क्या समझेंगे, वो है मात्रक किसका? धारा का। क्या मात्रक होता है? एम्पियर। आगे लिखा है के परास के अमीटर में कैसे परिवर्तित करेंगे। ठीक है, तो इस आपको ये बताएँगे कि इस क्वेश्चन को आप कैसे लाएँगे। सबसे पहले आप पहले इस थ्योरी वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। क्या है क्वेश्चन कि जो कुंडली होती है धारा मापी की, चल कुंडली धारा मापी में, वो एल्यूमिनियम फ्रेम पर क्यों लपेटी जाती है। तो सबसे पहले इसका आंसर देख लेते हैं। लिखा हुआ है कि एक चल कुंडली धारा मापी की कुंडली को एल्यूमिनियम के फ्रेम पर लपेटा जाता है। क्यों लपेटा जाता है? ताकि इसके द्वारा गैल्वेनोमीटर अवमंदित हो जाए। अवमंदित का भाई मतलब होता है कम हो जाए। गैल्वेनोमीटर तो आप जानते होंगे, जिसे हम धारा मापी बोलते हैं। आप गैल्वेनोमीटर भी लिख सकते हैं या हिंदी में इसे बोलते हैं धारा मापी। जो धारा को मापता है, धारा को मापने का यंत्र कौन सा होता है? गैल्वेनोमीटर, या इसी को धारा मापी कहते हैं। ये क्यों लपेटा जाता है एल्यूमिनियम के फ्रेम पर? क्योंकि इसलिए जो आपका गैल्वेनोमीटर है यानी कि जो धारा मापी है वो अवमंदित हो जाए। अवमंदित का मतलब है कम हो जाए। ठीक है, तो I hope ये समझ में आ गया होगा। एल्यूमिनियम लिख कर आए या कोई भी धातु का नाम लिख कर आए तो आप यही आंसर लिखेंगे। अब उसके आगे देख लेते हैं।
अब एक numerical है यहाँ पर, सबसे पहले लिखा गया है, यहाँ पर अगर आप देखें हमने आपको पढ़ाया था चल कुंडली धारा मापी, वो दो तरीकों से बदली जा सकती है। एक तो अमीटर में हम उसे बदल सकते हैं और एक वोल्ट मीटर में बदल सकते हैं, ठीक है। पढ़ा तो हो गई आपने, ये पूरा अपने आप में कंप्लीट टॉपिक है चल कुंडली धारा मापी। इसमें आपको दो टॉपिक पढ़ने को मिलेंगे, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो बता देते हैं। एक कहा जाता है कि आप इसको अमीटर में बदल कर दिखाइए और एक टॉपिक इसका आता है कि इसको वोल्ट मीटर में बदल कर दिखाइए। तो इस क्वेश्चन में लिखा गया है लास्ट में अगर आप देखेंगे कि अमीटर में कैसे परिवर्तित करेंगे, यानी कि आपको कौन सा फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, अमीटर में परिवर्तन वाला, ठीक है। दो फॉर्मूले हैं इसके, एक है आपका वोल्ट मीटर वाला, तो वोल्ट मीटर के लिए भाई जो फॉर्मूला होता है वो अलग होता है। जो यहाँ पर हम आपको फॉर्मूला बताएंगे वो क्या होगा, अमीटर में कैसे परिवर्तित करेंगे। तो सबसे पहले फॉर्मूला आपको बताते हैं। फॉर्मूला भाई ये होता है, जब भी आप किसी धारा मापी को अमीटर में बदलते हैं तो ये फॉर्मूला होता है। क्या है, अगर आप चाहें तो यहाँ पर लिख भी सकते हैं कि धारा मापी को अमीटर या धारा मापी का हम लिख भी देते हैं यहाँ पर, धारा मापी का अमीटर में रूपांतरण, या रूपांतरण का मतलब तो समझते होंगे परिवर्तन। तो ये हेडिंग डाल के आप ये वाला फॉर्मूला लिख सकते हैं, जिससे आपको याद रहे कि ये कौन सा फॉर्मूला है, अमीटर वाला है। क्या फॉर्मूला होता है पहले पढ़ते हैं। लिखा हुआ है S बराबर में, S क्या है भाई यहाँ पर अभी सब कुछ चीज़ें डिटेल में बताएंगे, आई जी फिर कैपिटल जी अपॉन में आई माइनस आई जी। साथ में बोलिए यहाँ पर क्या होता है, S बराबर आई जी अपॉन आई जी और कैपिटल जी फिर आई माइनस आई जी, ठीक है। अब यहाँ पर एक एक बात पढ़ते हैं कि देखते हैं ये सारी वैल्यू हमको क्वेश्चन में दे भी रखी है कि नहीं दे रखी है, और साथ में भी बता देंगे आपको कि यानी ये आई जी क्या है, जी क्या है, एस क्या है, तो ये भी बता देते हैं। देखिए क्वेश्चन में यहाँ पर दे रखा है मुझको सबसे पहले हमको कि 120 ओम प्रतिरोध, हमने आपको बताया था कि जो प्रतिरोध होता है उसको भाई क्या बोलते हैं, रेजिस्टेंस बोलते हैं, यानी कि इसको आर से लिखते हैं। तो कहने का मतलब हो गया ये आर का मान दे रखा है 120 ओम, ये ओम का निशान होता है जो मात्रक होता है किसका, प्रतिरोध का। यानी कि कहने का मतलब है 120 ओम प्रतिरोध का मतलब है ये आर का मान दे रखा है। लेकिन नहीं, एक बात हमने आपको ट्रांसफार्मर वाले numerical में बताया था कि जब भी ट्रांसफार्मर के numerical आएंगे और उसमें अगर प्रतिरोध दे रखा होगा वर्ड, तो आप क्या लिखेंगे, आर नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, जेड लिखेंगे। क्या लिखेंगे, जेड लिखेंगे। तो ऐसे यहाँ पर भी आप देख लीजिए, वहां पर ट्रांसफार्मर का सवाल था तो हमने प्रतिरोध को किससे लिखा था, जेड से लिखा था। ये देखिए पॉइंट जो है बातें याद रखने वाली हैं। वैसे तो नॉर्मली are से ही लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर वहां पर ट्रांसफार्मर था तो जेड से लिखा था। जेड भी क्या था, एक तरीके का प्रतिरोध होता है। उसके बाद अब भाई यहाँ पर बात आई चल कुंडली की, तो अगर चल, चल कुंडली वाले सवाल आ रहे हैं, चल कुंडली धारा मापी के, तो कहीं पर भी प्रतिरोध दे रखा होगा तो आप उसको किससे लिखेंगे, कैपिटल जी से लिखेंगे। किससे लिखेंगे, कैपिटल जी से। तो यानी ये मान दे रखा है कैपिटल जी का 120 ओम। यानी अब आपको समझ में आ गया जी क्या है? जी भाई एक है प्रतिरोध। कंफ्यूज बिल्कुल मत होइए, हर जगह वैसे नॉर्मली आप यूज करेंगे कैपिटल आर का, जिसे हम रेजिस्टेंस कहते हैं, इसलिए आर से डिनोट करते हैं। ओम का नियम आपने पढ़ा ही होगा, वी बराबर आई आर, ठीक है। फिर उसके बाद लेकिन अगर ट्रांसफार्मर की बात आती है तो अब वहां पर आप प्रतिरोध को किससे लिखेंगे? जेड से। लेकिन अगर चल कुंडली धारा मापी की बात है तो आप किससे लिखेंगे प्रतिरोध को? जी से लिखेंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है कि धारा मापी जो है वो 2.5 मिली एम्पियर, इसे क्या पढ़ेंगे? मिली एम्पियर। एम्पियर तो हमने आपको बता दिया था, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर मिसगाइड हो गए थे, मिली होगा ये, मीटर नहीं होगा, ठीक है। मीटर तो ऐसे ही आपका लिखा जाएगा, लेकिन जब भी किसी मात्रक से पहले मिली भी लगा होता है, यानी ग्राम भी लगा होता है, तो आप इसे क्या पढ़ेंगे? मिली पढ़ेंगे। इतना आप याद रखें कि ये किसका मात्रक है भाई, मिली एम्पियर लिखा गया है। तो कहा गया है कि धारा मापी 2.5 मिली एम्पियर। हमने आपसे कहा कि एम्पियर का मात्रक क्या, एम्पियर किसका मात्रक होता है? धारा का मात्रक होता है। स्टार्टिंग में ही बता दिया एम्पियर किसका मात्रक होता है? धारा का। और धारा किससे लिखते हैं हम? आई से लिखते हैं धारा को। और साथ में किसकी धारा दे रखी है? ये धारा मापी की दे रखी है। धारा मापी का मतलब क्या है? गैल्वेनोमीटर, इसलिए छोटा सा सफिक्स में जी लिख देंगे। यानी कि कहने का मतलब है कि ये आई जी की वैल्यू दे रखी है। हमने कैसे पता करा भाई? एम्पियर मात्रक होता है धारा का, धारा को लिखते हैं हम आई से, और छोटा सा धारा मापी है तो धारा मापी के लिए छोटा सा इसमें जी लगा दिया, जिससे कि पता चल सके ये कौन सी धारा है, धारा मापी वाली। यानी कि आई जी का मान कितना दे रखा है? 2.5 मिली एम्पियर, ठीक है। यहाँ पर आप चाहे स्मॉल आई जी लिख लें या कैपिटल आई जी लिख लें, जैसी आपकी मर्जी हो, ठीक है। तो दो चीजें हमको फाइंड मिल मतलब मिल गई है, क्वेश्चन में दे रखी है, एक जी का मान 120 ओम और आई जी का मान कितना दे रखा है? 2.5 मिली एम्पियर। और अगर आपको मिली हटाना है तो क्या करेंगे? 2.5 ऐसे रहेगा, ये वाली चीज हटाएंगे तो हम क्या करेंगे? 10 की पावर माइनस के थ्री से गुणा कर देंगे, ठीक है। जब भी मिली हटाते हैं तो 10 की पावर माइनस के थ्री लगा देते हैं और एम्पियर, यानी कि दो वैल्यू हमको मिल गई है जो क्वेश्चन में हमको दे रखी थी। अब आगे बढ़ते हैं, आगे लिखा हुआ है कि इसे 0 से 7.5 एम्पियर। अब यहाँ पर देखिए, ये भी यहाँ पर क्या, क्या यहाँ पर भी देखिए मात्रक क्या है? एम्पियर है। क्या मात्रक है? एम्पियर। अब हमने आपसे क्या कहा, एम्पियर किसका मात्रक होता है? धारा का मात्रक होता है। और धारा को किससे लिखते हैं हम? धारा को लिखते हैं आई से, यानी कि आई की वैल्यू दे रखी है 7.5 है। अब आपको समझ में आया यहाँ पर सफिक्स में जी क्यों लिखा? इसीलिए लिखा ताकि कंफ्यूज ना हो कि कौन, मतलब ये वाली धारा की बात करी जा रही है या ये वाली धारा की बात करी जा रही है। इसीलिए हमने थोड़ा सा इसमें धारा मापी था तो वहां पर हमने छोटा सा सफिक्स में जी लगा दिया। क्यों लगा दिया? क्योंकि ये धारा मापी की बात करी गई है। धारा मापी को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर का जी ले लिया, ठीक है।
अब अगर आप इसको करेंगे, हमेशा क्या करते हैं, दो यहाँ पर धारा दे रखी है कि ज़ीरो से लेकर सेवन पॉइंट फाइव एम्पियर है, हमें एम्पियर है, एम्पियर यानी हम समझ गए कि ये धारा है, आई है। अब क्या कह रहा है, ज़ीरो से सेवन पॉइंट फाइव, तो जब भी इस तरीके से दे दिया जाए कि एक से दो, चार से पाँच, तो क्या करते हैं हम ज़्यादा वाले में से कम वाला घटा देते हैं, यानी सेवन पॉइंट फाइव में से आप ज़ीरो घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, सेवन पॉइंट फाइव एम्पियर। समझ में आ गया? यानी कि चार तीन चीज़ें हमको दे रखी हैं, गिवन है। पहला आई जी सॉरी जी का मान, ये दे रखा है आई जी का मान, और ये क्या दे रखा है हमको, आई का मान। अब हम डायरेक्ट फॉर्मूला लगाएंगे आमीटर वाला और हमारा निकल आएगा। तो देखिए क्वेश्चन में जो जो दे रखा था वैसे हमने आपको बता दिया। देखिए जी का मान ये क्या है, प्रतिरोध है, ये क्या है, धारा है। ये देखिए यहाँ पर हमने अभी आपसे क्या कहा था कि मिली हटाते तो क्या लगाते, टेन की पावर माइनस के थ्री। तो हमने क्या किया है, two point five into ten की पावर माइनस के थ्री होगा ये। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, zero point zero zero two five. अगर आप देखिए टेन की पावर माइनस के थ्री है तो पॉइंट इधर बढ़ाइए तीन बार तो इतना ही आ जाएगा ना। तो आप चाहे ऐसे लिख ले या चाहे ऐसे लिख ले, बात एक ही है, ठीक है। तो ये हमारा आई जी का मान दे रखा था, बता दिया। आई का मान भी बता दिए, क्या लिखा हो भाई, ये आई लिखा हुआ है, इसे एल मत समझिएगा, ये है आई, ठीक है। तो तीनों मान हमको पता है, तीनों मान हम रख देंगे कहाँ पर, फॉर्मूले में। ये कब का फॉर्मूला है, जब हमारा फॉर कहा जाएगा कि आप आ मीटर में परिवर्तित करके दिखाइए। अगर वोल्ट मीटर में क्वेश्चन आ जाए तब क्या करेंगे, तो भी कोई बात नहीं है, वोल्ट मीटर का अलग फॉर्मूला होता है, याद होगा आपको तो आप लगा सकेंगे। आ मीटर का ये भाई फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो सारे मान देखिए पुट कर दिए, आई जी का मान ये रख दिया, जी का मान ये रख दिया, ये आई माइनस आई जी है तो ये आई का मान और ये आई जी का मान, सारे मान को हमने पुट कर दिया है, बस जो जो क्वेश्चन में हमको दे रखा था। अब आप इसको सॉल्व करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ज़ीरो पॉइंट थ्री आएगा, इसको आप माइनस करेंगे तो भाई इतना आएगा। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा इसका मान, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर ओम। भाई ये जो हमारा एस है ये भी एक तरीके का प्रतिरोध ही है। अब आप सोचेंगे भाई जी भी प्रतिरोध है, एस भी प्रतिरोध है, तो एस को हम बोलते हैं विशिष्ट प्रतिरोध। क्या बोलते हैं, विशिष्ट प्रतिरोध, ठीक है। तो I hope आपको पूरा क्वेश्चन अच्छे से समझा पाए होंगे। सबसे मेन बात आपको याद रखनी है कि कौन से सवाल में प्रतिरोध को हम किससे डिनोट करेंगे। नॉर्मली तो हम आर से ही लिखेंगे, ट्रांसफार्मर है तो किससे लिखेंगे जल्दी बताइए, किससे लिखेंगे, जेड से। अगर हमारा चलकुंडली धारा मापी है तो किससे लिखेंगे हम, जी से लिखेंगे। और ये एस क्या है हमारा, इस एस को बोलते हैं हम विशिष्ट प्रतिरोध। तो ये भी तो प्रतिरोध ही है, तो इसको हम इसलिए मात्रक प्रतिरोध का क्या लगाएंगे लास्ट में, ओम लगाएंगे। तो आशा करते हैं आपको समझा पाए होंगे। यहाँ पर इस फॉर्मूले को ज़रूर याद कर लीजिए। ये फॉर्मूला कब यूज़ होगा, जब आप धारा मापी को किसमें बदलेंगे, अपने आमीटर में। तो आशा करते हैं सारी बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। इस क्लास में इतने रखते हैं, अगले क्लास में अगले नए क्वेश्चन के बारे में बताएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।